राम राम सभी ने आज हम बात करेंगे नब्बे के दशक की। रामायण जो आपको याद होगी, रामानंद सागर की। वो ही जो है रामायण जिसके टीवी पर आते ही जो है सड़कें खाली हो जाती थी। लोग अपने अपने जो टीवी सेटों के सामने बैठ जाते थे। उस ज़माने में इस शो की टीआरपी हवाई जहाज़ से भी ज़्यादा तेज़ दौड़ती थी। आज के समय में जो है जब भी बात रामानंद सागर की रामायण की होती है तो उनका एक ही किरदार सामने आता है। राम, सीता, भरत, लक्ष्मण, हनुमान या फिर रावण, हर किरदार आज तक जो है लोगों के जहन में बसा हुआ है। ऐसा ही एक किरदार था रावण। रामानंद सागर की रामायण में रावण का किरदार arvind trivedi जी ने निभाया था। रामानंद सागर की रामायण में काम करने वाले arvind trivedi जी ने वाकई में जो है एक ऐसे अभिनेता थे जिन्होंने रावण के किरदार को करके हमेशा हमेशा के लिए जो है जीवंत कर दिया। इनके किरदार की हर कोई तारीफ करता है। उनके दहाड़ने की आवाज़ कोई नहीं भूल सकता। वाकई में गरजती आवाज़ और पहाड़ सा शरीर वाले रावण की छाप arvind trivedi पर ऐसी पड़ी कि जो लोग आज भी उन्हें रावण के नाम से जानते हैं। arvind trivedi का नाम जन्म जो है 8 नवंबर 1937 को मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में हुआ था। उनके पिता का नाम जेठालाल त्रिवेदी था। असल जिंदगी में राम के भगत अरविंद का बचपन मध्य प्रदेश के उज्जैन में बीता था, लेकिन वो जो है गुजरात में ही पले बढ़े। उन्होंने 12वीं कक्षा तक पढ़ाई मुंबई के भवंस कॉलेज से की थी। ये जो शाम को रामलीला देखने जाया करते थे। उन्हें रामलीला देखना ही काफ़ी पसंद था। उनके बड़े भाई जो उपेंद्र त्रिवेदी थे, गुजराती फिल्मों के जाने माने एक्टर थे। उनके बड़े भाई की तरह अरविंद भी जो है एक्टर बनने का फैसला किया। शुरुआती दिनों में गली मोहल्ले में जो रामलीला में एक्टिंग किया करते थे। लोगों की उनकी एक्टिंग काफ़ी पसंद आती थी। जब ये किसी भी किरदार को करते थे तो लोग ताली बजाने से नहीं चूकते थे। उन्होंने काफ़ी अच्छा नाम कमाया। इसके बाद अपनी मेहनत और लगन के दम पर गुजराती फिल्मों में काम करने का मौका मिला। उन्होंने जो बहुत सी गुजराती फिल्मों में काम किया। 300 फिल्मों में काम कर चुके थे। अभिनय में डूबे होने के बावजूद उन्हें ऐसा लगता था कि बहुत कुछ अधूरा सा है। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में नलिनी जी के साथ विवाह किया। इनकी जो तीन लड़कियां हैं। पचासी छियासी की बात है, उन्हें पता चला कि निर्देशक रामानंद सागर रामायण बना रहे हैं और इसके लिए उन्हें मुख्य किरदारों की तलाश है। तब उन्होंने सोचा कि कोई ना कोई रोल तो उन्हें मिल ही जाएगा। उन्होंने पूछा, रामानंद सागर जी ने बताया कि आप रामायण बनाने जा रहे, तो उन्होंने कहा हाँ, तैयारियां शुरू हो चुकी है। अरविंद जी ने कहा कि मैं इसमें काम करना चाहता हूँ, मेरे लिए कोई किरदार हो तो बताएं। एक पल भी देर न करते हुए पूछा कि वो कौन सा किरदार करना चाहते हैं। वो सोच में पड़ गए। रामायण के सभी किरदार अपने अपने रूप में महत्वपूर्ण थे।
उन्हें केवट का ध्यान आया। सभी जानते हैं कि केवट राम भक्त था, उसी तरह वो भी बड़े राम भक्त थे। उनके लिए भी श्री राम से बढ़कर कोई नहीं है। रामायण में केवट ने राम और सीता को जो गंगा पार कराने में मदद की थी। श्री राम के चरण स्पर्श का सौभाग्य उन्हें प्राप्त हुआ था। बस यही किरदार वो करना चाहते थे। रामानंद सागर जी कुछ नहीं बोले, बस उन्होंने कहा कि तुम कल आ जाओ। अगले दिन वो सेट पर पहुँचे तो 300 से भी ज़्यादा लोगों का जमावड़ा देखा। पूछने पर पता चला कि लंकापति रावण के ऑडिशन चल रहे हैं। उन्होंने रामानंद जी के स्टाफ को बताया कि मुझे केवट के किरदार के लिए रामानंद जी ने बुलाया है, उन्होंने इस ऑडिशन के बाद आपको बुलाया जाएगा। वो भी एक जगह बैठ गए। अच्छे खासे लंबे चौड़े लोग रावण के किरदार के लिए ऑडिशन देने आए थे। सबका ऑडिशन होने के बाद उन्हें बुलाया गया। उन्होंने अरविंद जी को एक स्क्रिप्ट दी। उसे पढ़ने के बाद वो अभी कुछ कदम ही चले थे कि रामानंद जी ने खुशी से चहकते हुए कहा, बस मिल गया मुझे मेरा लंकेश, यही है मेरा रावण। वो जो है चौंक कर इधर उधर देखने लगे। उन्होंने तो कोई डायलॉग भी नहीं बोले और यह क्या हो गया। जब उन्होंने उनसे पूछा कि मुझे मेरा रावण ऐसा चाहिए जिसमें सिर्फ शक्ति ही नहीं हो बल्कि भक्ति भी हो, वह विद्वान है तो उनके चेहरे पर तेज हो। इतना बोलते जो रामानंद जी ने उनको गले से लगा लिया। arvind trivedi जी जो है लंकापति रावण बन गए। जिस दिन सीरियल में रावण मारा गया उस दिन उनके इलाके में लोगों ने काफ़ी शोक मनाया था। फिलहाल जो है इनकी डेथ हो चुकी है।